आपका मेरे चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में करवा चौथ की कहानी सुनेंगे। करवा चौथ की कहानी के बिना यह व्रत का पूर्ण फल नहीं मिलता है। चंद्र दर्शन से पहले आपको यह कहानी जरूर सुननी चाहिए अथवा पढ़नी चाहिए। कथा के अनुसार एक समय की बात है, जब नीलगिरी पर्वत पर पांडव पुत्र अर्जुन तपस्या करने गए थे, तब से किसी कारणवश उन्हें वहीं रुकना पड़ा। उन्हीं दिनों पांडवों पर गहरा संकट आ पड़ा। तब चिंतित शोकाकुल द्रौपदी ने भगवान कृष्ण का ध्यान किया। कृष्ण के दर्शन होने पर पांडवों के कष्टों का निवारण हेतु उपाय पूछा। तब कृष्ण बोले, हे द्रौपदी, मैं तुम्हारी चिंता एवं संकट का कारण जानता हूँ। इसके लिए तुमको एक उपाय करना होगा। जल्द ही कार्तिक माह की कृष्ण चतुर्थी आने वाली है। उस दिन तुम पूरे मन से करवा चौथ का व्रत रखना। भगवान शिव, गणेश एवं पार्वती की उपासना करना, तुम्हारे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा। कृष्ण की आज्ञा का पालन करते हेतु द्रौपदी ने वैसा ही किया, करवा चौथ का व्रत किया। तब उसे शीघ्र ही अपने पति के दर्शन हुए और उनकी सारी चिंताएं दूर हो गई। अब दूसरी कथा सुनेंगे। पुराणों के अनुसार करवा नाम की एक पतिव्रता धोबिन अपने पति के साथ तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित गांव में रहती थी। उसका पति बूढ़ा और निर्बल था। एक दिन जब वह नदी के किनारे कपड़ा धो रहा था, तब अचानक एक मगरमच्छ वहां आया और धोबी के पैर अपने दांतों में दबाकर यमलोक की ओर ले जाने लगा। वृद्ध पति यह देखकर घबराया। जब उससे कुछ कहते नहीं बना तो वह करवा करवा कह के अपनी पत्नी को पुकारने लगा। पति की पुकार सुनकर धोबिन वहां पहुंची तो मगरमच्छ उसके पति को यमलोक पहुंचाने ही वाला था। तब करवा ने मगरमच्छ को कच्चे धागे से बांध दिया और मगरमच्छ को लेकर यमराज के द्वार पहुंची। उसने यमराज को अपने पति की रक्षा करने की गुहार लगाई। साथ ही यह भी कहा कि मगरमच्छ को उसके इस कार्य के लिए कठिन से कठिन दंड देने का आग्रह किया और बोली, हे भगवान, मगरमच्छ ने मेरे पति के पैर पकड़ लिए हैं, आप मगरमच्छ को इस अपराध के लिए दंड स्वरूप नरक भेज दें। करवा की पुकार सुनकर यमराज ने कहा कि अभी मगर की आयु शेष है, मैं उसे अभी यमलोक नहीं भेज सकता। इस पर करवा ने कहा, अगर आपने मेरे पति को बचाने में मेरी सहायता नहीं की तो मैं आपको श्राप दूंगी और नष्ट कर दूंगी। करवा का साहस देखकर यमराज भी डर गए। मगर को यमपुरी भेज दिया। साथ ही करवा के पति को दीर्घायु होने का वरदान दिया। तब से कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत प्रचलन में आया, जिससे इस समय करवा चौथ कहा जाता है। आइए सुने करवा चौथ की तीसरी कहानी। एक साहूकार के सात लड़के और एक लड़की थी। सेठानी के सहित उसकी बहू और बेटी ने करवा चौथ का व्रत रखा। रात्रि को साहूकार के लड़के भोजन करने लगे तो उन्होंने अपनी बहन से भोजन के लिए कहा। इस पर बहन ने बताया कि आज उसका व्रत है और वह खाना चंद्रमा को अर्घ देकर के ही खा सकती है।
सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं गई। वह दूर पर एक पेड़ पे एक दीपक जलाकर चलने की ओट में रख देता है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे चतुर्थी का चांद हो। उसे देखकर करवा उसे अर्घ देकर खाना खाने बैठ जाती है। जैसे ही वह पहला टुकड़ा मुंह में डालती है तो उसे छींक आती है, दूसरा टुकड़ा डालती है तो बाल निकल जाते हैं, तीसरा टुकड़ा मुंह में डालती है तो उसके पति की मृत्यु के समाचार मिलता है।
दो।
वह बेहद दुखी हो जाती है। उसकी भाभी सच्चाई बताती हैं उसके साथ ऐसा क्यों हुआ। व्रत गलत तरीके से टूटने के कारण देवता उनसे नाराज हो गए हैं। इस पर करवा निश्चय करती है कि वह अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं करेंगी और अपने सतीत्व से उन्हें पुनः जीवन दिला कर रहेगी। वह पूरे एक साल तक अपने पति के शव के पास बैठी रही, उसकी देखभाल करती रही। तब उसके ऊपर उगने वाले सुई नुमा घास को वह एकत्रित करती रह जाती है। एक साल बाद फिर चौथ का दिन आता है। वह व्रत रखती है और शाम को सुहागिनों से अनुरोध करती है कि यम सुई ले लो, पिए सुई दे दो, मुझे भी अपनी जैसी सुहागन बना दो। लेकिन हर कोई मना कर देता है। आखिर में एक सुहागिन उसकी बात मान लेती है। इस तरह से उसका व्रत पूरा होता है और उसके सुहाग को नए जीवन का आशीर्वाद मिलता है। इस कथा को कई अलग तरह से भी कहा गया है। अतः इस कथा को जो महिलाएं पढ़ती हैं अथवा सुनती हैं उनके करवा चौथ का व्रत का पूर्ण फल मिलता है। सच्ची श्रद्धा से बोले करवा चौथ माता की जय।